पूर्व सांसद गेह आवारी ने सीताबर्डी इंटरचेंज से खापरी मेट्रो स्टेशन तक मेट्रो का लुत्फ उठाया। इस यात्रा के दौरान आवारी ने कहा, मैंने पहले भी दुनिया के कई महानगरों की यात्रा की है, लेकिन मैं विश्वास के साथ कहना चाहूँगा कि नागपुर मेट्रो सबसे अच्छी है। आवारी ने व्यक्त किया कि उन्होंने नागपुर के लोगों के लिए मेट्रो गर्व की बात है और हम मेट्रो से यात्रा करके समय, ईंधन और पैसा बचा सकते हैं।
आवारी न्यू एयरपोर्ट स्टेशन पर उतरे और भगवान गौतम बुद्ध की प्रतिमा का अभिवादन किया। उन्होंने कहा कि वह स्टेशन की सुंदरता और वास्तुकला से चकित थे और नागपुर मेट्रो के स्टेशनों से प्रभावित थे। स्टेशनों पर लगाए गए शहर की विरासत की तस्वीरें नई पीढ़ी को इसके बारे में जानने में सक्षम बनाएगी। साथ ही आवारी ने कहा कि नागपुर शहर को सार्वजनिक परिवहन की सख्त जरूरत थी और अब इसे विश्व स्तर का दर्जा मिल गया है। मुझे मेट्रो ट्रेनों और स्टेशनों में कोई भी कूड़ा करकट नहीं दिखता, जो काबिले तारीफ है। महामेट्रो ने कहा कि वरिष्ठ नागरिकों और विकलांगों की सुविधा का विशेष ध्यान रखा गया है। आवारी ने विश्वास व्यक्त किया कि निकट भविष्य में अधिक से अधिक नागरिक नागपुर मेट्रो से यात्रा करेंगे। उन्होंने कहा कि दिसंबर में जब सेंट्रल एवेन्यू कामटी रोड पर मेट्रो चलने लगेगी तो इससे नागपुर के लोगों को काफी फायदा होगा। उन्होंने नागपुर के लोगों से बड़ी संख्या में मेट्रो से यात्रा करने की अपील की। आवारी ने कहा कि ऑरेंज सिटी के नागरिक धीरे धीरे एक नई चीज को अपना रहे हैं। हालांकि एक बार जब वे आत्मविश्वास हासिल कर लेते हैं तो वे कुछ नया करते हैं। मैं महाराष्ट्र राज्य सड़क परिवहन निगम का अध्यक्ष था। मैंने नागपुर में डबल डेकर बसें शुरू की थी। शुरू में प्रतिक्रिया कम थी, फिर प्रतिक्रिया बहुत बड़ी थी और हमें डबल डेकर बसों की संख्या बढ़ानी पड़ी। आवारी ने विश्वास व्यक्त किया कि निकट भविष्य में अधिक से अधिक नागरिक नागपुर मेट्रो से यात्रा करेंगे। उन्होंने कहा कि दिसंबर में जब सेंट्रल एवेन्यू और कामटी रोड पर मेट्रो चलने लगेगी तो इससे नागपुर के लोगों को काफी फायदा होगा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहन के साथ अभिषेक पानसी, BCN news Nagpur.